सफलता की कहानियाँ सुनते तो हम बहुत हैं, लेकिन बहुत कम ऐसा होता है कि ये कहानियाँ गढ़ने वाले हमारे रूबरू हों। कुंवर हरवंश सिंह की पहचान आज एक सांसद की है, लेकिन इस सांसद की पोजीशन तक पहुँचने के लिए कुंवर हरवंश सिंह ने प्रतापगढ़ के एक गाँव से, एक छोटे से गाँव से, एक निहायत गरीब परिवार के भीतर से निकल के जिस तरह से बम्बई में अपना मुकाम बनाया, जिस तरीके से राजनीति में उन्होंने अपनी दखल दी और जिस तरीके से वो एक बड़ी विचारधारा के साथ, एक पूरे समाज के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं, उस पूर्वांचल को कुछ वाकई देना चाहते हैं जिस पूर्वांचल की मिट्टी में वो पैदा हुए, जिस पूर्वांचल की मिट्टी में वो पल, पले बढ़े और जहाँ से उन्होंने शिक्षा ली। महज साठ रुपए जेब में रख के मुंबई तक का सफ़र हम सिर्फ सोच सकते हैं, लेकिन कुंवर हरवंश सिंह ने इसे जिया है और साठ रुपए से एक अच्छा कारोबार खड़ा करना, एक पूरी ज़िंदगी को दिशा देना और न सिर्फ खुद की ज़िंदगी बल्कि दूसरों की ज़िंदगी को बेहतर बनाना, यही कुंवर हरवंश सिंह की आज पहचान है। वैसे तो वो क्षत्रिय महासभा के भी राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, लेकिन उनकी सोच पूरे समाज को लेके आगे बढ़ती है। आज हम बात करेंगे कुंवर हरवंश सिंह से, जो Tahlka News से एक्सक्लूसिव इंटरव्यू देने के लिए बॉम्बे से सीधे लखनऊ आए। आपका बहुत बहुत स्वागत है कुंवर साहब।
देखिए, मेरा बचपन तो अच्छा नहीं रहा। चार साल का था तो पिताजी गुजर गए, मेरा छोटा भाई एक साल का था। माँ मेरी बहुत बहादुर थी। जो माँ झांसी की रानी लक्ष्मीबाई में हिम्मत थी, वही हिम्मत मेरी माँ में थी, भले हम लोग साधारण परिवार में रहे। और उन्होंने बहुत कष्ट करके हम लोग को पढ़ाया लिखाया दोनों भाइयों को। मेरा छोटा भाई एक साल का था जब पिताजी की डेथ हुई। अब समझते हैं कि हम क्षत्रिय परिवार में पैदा हुए थे, पर्दा सिस्टम था, खेती वगैरह देखने वाला कोई नहीं था, लेकिन माँ ने कैसे कैसे मैनेज किया। दूध खुद निकालना हाथ से और हम लोग को पिलाना, और खाने पीने में कभी कोई तकलीफ़ नहीं हुई, कपड़ा अच्छे से अच्छे पहनाना जिससे हमारे मन में इन्फीरियरिटी नहीं आवे, और खुद वो कष्ट उठाती उठाती रही। मैंने बी एस सी ए जी किया। बी एस सी ए जी करने के बाद उसी समय एक फ़िल्म देखा था, जीने की राह। जितेंद्र हमारे समय में हीरो हुआ करते थे, और उस फिल्म में होता है कि जितेंद्र गांव से ग्रेजुएशन करते हैं, वो मुंबई जाते हैं, बिल्डर के यहाँ नौकरी मिलती है उनको एक सौ पचास रुपये की, और सात आठ साल मेहनत करके वो बिल्डर बन जाते हैं।
और खूब पैसा कमाते हैं। फिर जो फ़िल्मों में आता है प्यार वार, सेठ की लड़की से उनका प्यार हो जाता है। मैंने अब निश्चय किया कि मुझे भी यही काम करना है, मैं बिल्डर बनूँगा, बहुत पैसा कमाऊँगा और माँ के कष्ट को दूर करूँगा, अपने परिवार को ऊपर लाऊँगा। मैं बम्बई गया। माँ चाहती थी कि मैं एम एस सी ए जी करूँ, तो मैं कहा तुम्हारे पास पैसा किधर है? तो मेरे पिताजी कलकत्ता में बिजनेसमैन थे, उन्होंने माँ के लिए जेवर बहुत बनवाए थे, तो दीवार में कहीं रखी थी। पहले तो बैंक वैंक था नहीं, तो सीढ़ी लगा के दीवार खोद के इतना जेवर सब लेके आई और बोली इसको वैल्यूएशन करा के बेच डालो और इसे तुम लोग पढ़ाई कर लो, पढ़ाई हमेशा नहीं होती, एक बार टूट गई तो टूट, आगे नहीं बढ़ पाओगे। और ये जेवर तुम्हारी औरतों के लिए है, दोनों भाइयों के लिए। फिर जब तुम लोग कमाना तो जेवर तो बन जाएगी, लेकिन पढ़ाई नहीं हो पाएगी, पढ़ाई तुम पूरा कर लो। कभी तुम्हारे दिमाग में ये नहीं आवे कि मेरे पिताजी होते तो मैं एम एस सी ए जी करता। मेरे आँख में आँसू आ गए, हमने कहा नहीं मेरे पिता की निशानी है और अब मैं बम्बई जाऊंगा ज़रूर। माँ को कैसे भी कन्विंस किया, एम एस सी ए जी नहीं किया, चला गया बम्बई। मुझे ख्याल है कि चालीस रुपया घर में थे और बीस रुपया माँ ने किसी पड़ोसी से लाया, साठ रुपया मुझे मिला। अड़तीस रुपये का टिकट था उस समय, थर्ड क्लास चलता था, काशी एक्सप्रेस से मैं गया, बैठने की जगह नहीं मिली, तो इतना भर गया था ट्रेन कि मैंने अपनी पेटी लैट्रिन रूम पे रखा के अंदर, और उसी पेटी बैठ के मैं बम्बई पहुंचा। और बीस रुपये रास्ते में खर्च हो गए। मैं स्पोर्ट्समैन था टीडी कॉलेज का। दो रुपये मेरी कैपिटल है, दो रुपये से मैंने अपनी ज़िंदगी शुरू किया वहाँ। एक टिन की पेटी थी हाथ में, उसमें एक जोड़ी कपड़े थे, कुछ चना लाई गुड़ था। यहाँ से मैंने शुरू किया और नौकरी ढूंढा तो दो महीना नौकरी नहीं मिली। इंटरव्यू रोज़ देते रहा मैं। एक दिन नौकरी मिली, दो नौकरी मिली। सुबह चिट्ठी आई, एक मिली कि मर्फी रेडियो तब हुआ करता था कि मर्फी रेडियो में आपका क्लर्क का जब मतलब आपको मिल गया है और ढाई सौ रुपये आपको तनख्वाह मिलेगी, वीकली ऑफ मिलेगा। दूसरी चिट्ठी आई बिल्डर के यहाँ से कि आपकी तनख्वाह डेढ़ सौ रुपया फिक्स की गई है और ड्यूटी बारह घंटे की रहेगी और कोई हॉलीडे नहीं होगा।
मेरे दोस्तों ने कहा तब सौ रुपया बहुत होता था। दोस्तों ने कहा कि अस्सी रुपये में खाना हो जाया करता था महीने भर का। और बोला वो लोग समझाए कि बीस रुपया पॉकेट खर्च रख लेना, सौ रुपया अगर घर पे भेज दोगे तो भाई पढ़ लेगा छोटा भाई, और माँ भी सुखी रहेगी, तब सौ रुपये की वैल्यू थी। मैंने बहुत सोच विचार किया, मैंने कहा मैं नौकरी करने तो आया नहीं हूँ, मैं कुछ सीखने आया हूँ, कुछ बड़ा काम करने आया हूँ। तो दोस्तों की ऑफ़र को ठुकरा के मैंने डेढ़ सौ रुपये वाली नौकरी ज्वाइन कर लिया सुबह जाके। मैंने सोचा कि मैं क्लर्क का हेड क्लर्क हो जाऊँगा, लेकिन बिल्डर नहीं बन सकता, व्यापारी नहीं बन सकता, यहाँ काम करके मैं बिल्डर बन सकता हूँ। तो गया, मैं ज्वाइन किया और बारह घंटा काम करके हमको सेटिस्फेक्शन नहीं मिला। कभी ट्रेन लेट हो जाती थी, कभी बस लेट हो जाती थी, जॉब सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रहा था। तो मैंने अपने कंपनी के मालिक से कहा कि मुझे साइट पर ही, कंस्ट्रक्शन साइट पर भी एक रूम फिनिश करा दो, मैं यहाँ रहूँगा तो सुबह सात बजे से रात को बारह बजे तक मैं काम अच्छी तरह से देख पाऊँगा। उन्होंने चार दिन में रूम फिनिश करवा दिया और वहीं मैं रहना शुरू कर दिया। और सुबह सात बजे मैं पहला फ़ोन करता था सेठ को और रात को एक बारह बजे फ़ोन करता था, क्योंकि काम बहुत तेज़ करवाना था, लेकिन बगल के लोग बहुत चिल्लाते थे। तब ये नौ दस बजे वाला रात वाला रूल नहीं था सुप्रीम कोर्ट का आदेश, तो हम लोग बारह बजे रात तक काम खींचते थे। जब लोग चिल्लाना शुरू करते थे, पुलिस आ जाती थी कभी कभी, तो मैं काम बंद करवा देता था। इस तरह से कंपनी में मेरी क्रेडिट बढ़ गई, मेरी इज्जत बढ़ी और उन्होंने तुरंत मेरी तनख्वाह ढाई सौ रुपया कर दिया एक दो महीने में। और फिर मैं सेवेंटी वन में मुंबई गया था, सेवेंटी सेवन मैंने रिज़ाइन किया, तो छः महीना मेरा रेजिग्नेशन नहीं एक्सेप्ट हुआ। लेकिन तब मेरी तनख्वाह दो हज़ार रुपया हो गई थी, जब दो हज़ार रुपया बहुत अच्छी तनख्वाह मानी जाती थी। फिर सेवेंटी एट में मेरा रेजिग्नेशन एक्सेप्ट हुआ और मैंने अपना काम चालू किया as a contractor. Burma Shell company होती थी उस समय, बाद में भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन हो गया वो। दो तीन साल वहाँ काम करने के बाद नई बम्बई का विकास नया नया शुरू हुआ था। गवर्नमेंट ने लैंड एक्वायर कर लिया था सब, टाइटल क्लियर थी, एम्प्लाई क्लास को वहाँ मकान चाहिए थे, तो मैंने अपने को शिफ्ट कर लिया नई बम्बई। और फिर मैं बहुत मेहनत करनी पड़ी, मेहनत के अलावा मेरे पास कुछ था भी नहीं, वही मेरी सर सारी पूंजी थी। कभी 24 घंटा भी काम करना पड़ा, कभी लगातार 48 घंटा भी काम करना पड़ा, कभी बहत्तर घंटा भी काम करना पड़ा। तो मैंने उसको किया। मेरा एक सिद्धांत था कि मुझे यहाँ तक पहुँचना है। और हमको जब हमारे प्रोफेसर पढ़ाते थे टिहरी कॉलेज में, तो एक शेर कहते थे कि चरण चूम लेती है चल करके मंजिल, मुसाफिर अगर अपनी हिम्मत न हारे। तो वो मुझे ख्याल था और फिर मुझे सफलता मिलती गई। और आज बम्बई के जो दस बीस बड़े बिल्डर हैं उसमें हमारा नाम है, हमारे पास बहुत अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं।